हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है, यदि a इक्वल बी का चार बटे पाँच तथा b इक्वल सी का पाँच बटे दो हो तो a अनुपात c कितना है। देखो दोस्तों, इसने क्या दिया गया है, इसने दिया गया है a का a है जो b का कितना है, का का मतलब गुना चार बटे पाँच है। तो हम क्या करेंगे, b इस साइड में गुणा में तो इस साइड में आके क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा दोस्तों, a बटा b, इधर क्या रह जाएगा चार बटे पाँच। और आगे क्या दे रखा है, b का मान b है वो c का पाँच बटे दो, c का का मतलब गुणा पाँच बटे दो। इसी तरह c क्या हो जाएगा, इधर आकर भाग में हो जाएगा, तो क्या आएगा हमारे पास मान b बटा c का पाँच बटे दो। अब पूछा गया a अनुपात c का मान कितना होगा, तो हमारे पास क्या दे रखी है, ए बी सी, तीन टर्म दे रखी है, ए अनुपात बी अनुपात सी। तो ए और बी का मान कितना दे रखा है, चार अनुपात पाँच, चार अनुपात पाँच। बी और सी का कितना दे रखा है, पाँच दो। इधर कुछ नहीं है तो ये वाली संख्या इधर आ जाएगी, इधर कुछ नहीं है तो ये वाली संख्या इधर आ जाएगी। अब इनकी गुणा करेंगे दोस्तों, पाँच दूनी दस, पंजू पंजू पच्चीस, चार पंजे बीस। इनको इसने पूछा क्या गया, ए अनुपात सी, तो ए अनुपात सी पूछा गया, तो यहाँ पर हमारे पास ए की वैल्यू आई है बीस और बी की आई है दस, तो जीरो से जीरो कट हो जाएगी, तो हमारा अनुपात क्या है, दो अनुपात एक। यही क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारा आंसर हो जाएगा option number B is right. इसी तरह की शॉर्ट ट्रिक वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।